हेलो फ्रेंड्स, तो टुडे आज जिस मुद्दे पे हम लोग चलते हैं, स्टार्ट करते हैं लेक्चर को, वो है वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन। और वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन को जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि वाटरवे ट्रांसपोर्टेशंस को हम क्लासिफाइड जो कर सकते हैं वो दो भागों में कर सकते हैं। फर्स्ट वन जो, अ, टाइप्स ऑफ, अ, जो वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन है वो है इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्टेशन और दूसरा जो है ओशन या ओशनिक वाटर ट्रांसपोर्टेशन है। तो ये दोनों में कुछ खास जो है अंतर है। पहला जो है इनलैंड वाटर, अ, ट्रांसपोर्टेशंस, वो इनलैंड वाटर वे, अ, वाटर ट्रांसपोर्टेशंस का हो जाता है कि ऐसे मतलब जो समुद्र को छोड़कर, जो ओशन को छोड़कर जो है जितने भी ट्रांसपोर्टेशंस को होते हैं वाटरवे, वो है इनलैंड वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन और दूसरा हो जाता है oceanic water ocean water transport. अब बेसिकली वाटर, अब जब ट्रांसपोर्टेशन जो है कहाँ कहाँ से होके वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन का जब बात करते हैं तो यह भी देखना पड़ता है कि ये आखिर जो है वो कहाँ कहाँ से होके, अ, गुजर सकता है और कौन-कौन से चीज़ जो है इसके अंदर आ सकता है इस, अ, मतलब वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन के स्कोप के अंदर। तो पहला है canal, lake, river, sea, ocean, ये सब जो है इससे यदि कोई ट्रांसपोर्टेशन गुजरता है तो हम उसे कहते हैं वाटरवे ट्रांसपोर्टेशन। तो फिर अब जो है, आ, आप लोगों ने एक ओशन, oceanic route का नाम सुना है, that is the south atlantic oceanic route. Basically ये south atlantic oceanic route जो है ये क्या काम और कहाँ से होके गुजरता है, ये रूट बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि साउथ अमेरिका जो है और नॉर्थ अमेरिका और फिर जो है यूरोप, ये तीन को जोड़ने वाला जो रूट है उसे ही हम south atlantic oceanic route कहते हैं। लेकिन एक जो है मामूली इसमें डिफरेंस है कि जो नॉर्थ अमेरिका है, यूरोप है, वहाँ से जो भी सामान बनते हैं रूट को, मतलब जो नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के को जोड़ देने वाला रूट किससे, साउथ अमेरिका से। तो यही दोनों को जो साउथ अमेरिका से जोड़ देता है वास्तव में उसे ही हम क्या कहते हैं, तो south atlantic oceanic route कहते हैं। ये तो ये महत्वपूर्ण है क्योंकि साउथ अमेरिका जो है ए, के कंपैरिजन में यदि हम नॉर्थ अमेरिका के कंपैरिजन में साउथ अमेरिका को देखते हैं तो साउथ अमेरिका जो है उतना ज़्यादा डेवलप नहीं है जितना कि नॉर्थ अमेरिका है। तो क्या होता है कि कई सारे जो वस्तुएँ होते हैं, अ, जो इंडस्ट्रियल गुड्स होते हैं वो ट्रांसपोर्ट होते हैं और ट्रांसपोर्ट जो होते हैं वो नॉर्थ, अ, और यूरोप से जो है साउथ को होते हैं। तो इसी यू, इसी मार्ग को जो है यूज किया जाता है और south atlantic oceanic route यही इंपॉर्टेंट है। जब हम नॉर्थ atlantic oceanic route को देखते हैं then it has much more importance than any of the waterway. Okay, because, uh, the This waterway join the develop the region of the Western Europe and the develop region of the North America. तो जो ईस्टर्न यूरोप को अमे-, नॉर्दर्न अमेरिका से जोड़ता है वो ही तो नॉर्थ अटलांटिक जो है oceanic route है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है इंपॉर्टेंट? इसके बहुत सारे दुनिया में जो है oceanic route है। जैसा हम एक उदाहरण के तौर पे हम ले सकते हैं जो ग्लासगो, ग्लासगो का आप लोगों ने नाम सुना होगा, Manchester, south, uh, south, uh, Hampton, London, Rotterdam, Bremen, Bordeaux, Lisbon, uh, Montreal, uh, New Orleans, Yorks, उसके बाद है, अ, कार्लिटन, कार्लिंगटन, अ, उसके बाद है गैवेस्टन। ओके, तो ये सब जो है, या फिर जो है, अ, न्यू हवाना, ये भी एक जगह है, अ, तो यही अमेरिका में। तो ये सब जो जगह है ये, अम, बेसिकली क्या है, इन सब रूट को, इस सब जगहों को कनेक्ट जो करता है वही है नॉर्थ अटलांटिक oceanic route. तो नॉर्थ अटलांटिक oceanic route इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन अब एक mediterranean sea से भी वाटर का जो है रूट है, और वो mediterranean sea वाला जो वाटर रूट है वो उसका कुछ जो है काम जो है वो कनेक्टिविटी के लिए काम करता है। तो जो नॉर्थ अमेरिका तक क्या है कि इतना, उम, जो है नॉर्थ अमेरिका तक सभी शिप को पहुंचाना छोटे-छोटे बंदरगाहों से, यह जो है बहुत ही टफ काम हो जाता है। तो यह संभव नहीं होता है क्योंकि जो वहाँ तक पहुँचने के लिए उतना अच्छा रास्ता नहीं है। तो सबसे अच्छा इसको जो है ये, उम, और मतलब सीधा रास्ता नहीं है, अच्छा मतलब सीधा रास्ता नहीं है। तो इसके वजह से क्या करता है कि जो mediterranean sea है, तो mediterranean sea के रूट को इस्तेमाल करते हुए जो है वो mediterranean sea को इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ता है और उसको नॉर्थ atlantic ocean route से जोड़ देता है। उसी को हम कहते हैं mediterranean sea का रूट। तो mediterranean sea का रूट किस काम के लिए इस्तेमाल होता है? Basically this waterway join Asia and Australia continent and North Atlantic oceanic route, और Mediterranean waterway join together the maximi-, maximum number of country of the world. तो बहुत सारे जो है देश हैं, अ, दुनिया में, उन सबको भी जोड़ता है। प्लस क्या करता है, नॉर्थ अटलांटिक oceanic route के साथ भी जो है एशिया ऑस्ट्रेलिया को जोड़ता है। तो इसलिए यह महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे लिए भी एशिया में, क्योंकि एशिया के लिए। So that's why the through this waterway the raw material जो है ईस्टर्न कंट्री में भी जाते हैं और ईस्टर्न कंट्री में ट्रांसपोर्ट होता है। वाटर वेस्टर्न कंट्री से जो गुड्स बनते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स बनते हैं, वो ईस्टर्न कंट्री को भी जो जाता है, उसमें भी mediterranean sea का इस्तेमाल किया जाता है। mediterranean sea वाला जो रूट है उसका इस्तेमाल किया जाता है। अब जो है नेक्स्ट वो है Capes of Good Hope route, uh, route है एक। तो Capes of Good Hope route जो है ये इतिहास से जुड़ा हुआ है और भारत के इतिहास से जुड़ा हुआ है, बिकॉज यहाँ पे जो है जब पोर्टुगीज, फ्रेंच, फ्रेंच नहीं पोर्टुगीज जब आए देश में तो ये सब जो है इस रूट का इस्तेमाल किया करता था, क्योंकि ये जो है ये अफ्रीका में है Capes of Good Hope route, तो और इसी बंदरगाह को यूज़ करके जो है यहाँ पे पहले बार जो है वास्को डी गामा भी जो है देश में आया था। तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। और यहाँ से जो है काफ़ी समय में हर जो पोर्टुगीज जो गोवा में रह-, रहता था, तो जो पोर्टुगीज जो है वो हर साल यहाँ पे आता था और उसके भी सीजन है, ज-, है, था जब हवा का जो है वो डायरेक्शन इधर होता था तो इधर ही वो आ जाता था, फिर जो है वापस जाता था। तो ये एक साल में दो बार जो है वो डायरेक्शन बदलता था और दोनों बार जो है वो यहाँ से जो है हेवी गुड्स को लेकर जो है जहाज़ से पोर्टुगीज जो है वापस जाता था। So that was the also interesting story with this Capes of Good Hope route. Now the North Pacific oceanic route है। So this, um, these waterway join East Asia and North America with each other. This waterway is very long from the this route, like the country like the China, Korea, Japan, Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, Hong Kong, इन सब जगहों से जो है नॉर्थ पैसिफिक oceanic route का इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है, क्योंकि ये सब इन देशों को जोड़ता है, एशियन देशों को जोड़ता है। तो नॉर्थ, उम, जो है वो मेडिटेरियन से स्टार्ट हो जाता है एशिया का इम्पोर्टेंस, क्योंकि मेडिटेरियन जो ऑस्ट्रेलिया एशिया को जो है जोड़ देता है साउथ नॉर्थ atlantic route से। फिर जो है वो, अ, जो south Pacific ocean, uh, North Pacific oceanic route जो है वो भी एशिया के कई देशों को जोड़ता है। फिर जो है south Pacific oceanic route जो है ये New Zealand, Australia, America, western country को आपस में जोड़ता है। सो थ्रू oceanic route जो है यहाँ पे ये साउथ oceanic route से ऑस्ट्रेलिया बहुत इस्तेमाल करता है और इस्तेमाल जो करता है वो एक्सपोर्ट के लिए या, उम, एक्सपोर्ट करता है, ऊल का एक्सपोर्ट, बटर का एक्सपोर्ट, चीज़ का एक्सपोर्ट, स्किन, रबर, इन सब पदार्थों का जो है एक्सपोर्ट करता है Australia. So South Pacific oceanic route जो है वो ऑस्ट्रेलिया के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब हम रूट ऑफ Indian Ocean देखेंगे तो Indian Ocean के रूट को समझने से पहले जो है हमें थोड़ा सा जो है एक बार फिर से रिवाइज कर देना चाहिए कि south Atlantic oceanic route, North Mediterranean और Capes of Good Hope, North Pacific. तो ये जो तीन चार रूट्स हैं ये साउथ अटलांटिक जो, अ, कहाँ से नॉर्थ अमेरिका और यूरोप को साउथ अमेरिका से ज्वाइन करता है। नॉर्थ अटलांटिक जो है वो, अ, जो है ये, ये नॉर्थ अमेरिका को जो है, नॉर्थ अमेरिका को, है, को और oceanic route है बहुत सारे जगहों पे जो है यूरोपियन देशों को जो है एक में साथ जोड़ता है। ओके, और फिर जब mediterranean sea का है तो ये नॉर्थ, जो atlantic oceanic route है उससे जोड़ देता है एशिया को और ऑस्ट्रेलिया को। फिर Capes of Good Hope route है, ये तो समझ ही गए। तो फिर नॉर्थ पैसिफिक जो oceanic route है ये वाटरवे नॉर्थ अमेरिका को जो है वो जोड़ता है। तो China, Korea, Japan, Philippines, Hong Kong, इन सब एशिया के कंट्री को जोड़ता है। साउथ पैसिफिक रूट जो है जिसमें New Zealand, North America, Western Europe को आपस में जोड़ता है। तो जब नॉर्थ का बात आता है तो एशिया का इंपॉर्टेंस भी बढ़ता है, साउथ का बात आता है तो फिर जो है वह यूरोपियन देशों में ज़्यादा जाते हैं। ये भी एक कंसेप्ट डेवलप कर सकते हैं आप। तो साउथ और नॉर्थ में डायरेक्शनल जो है वो अंडरस्टैंडिंग हो सकती है। But what here the route of Indian Oceans, the Indian oceanic waterway are also use by the country which fall in the vicinity of the Indian Ocean. तो इसमें जो है मेजर जो products Indian, it may be importance that what the, ये पूछा जा सकता है कि जो Indian Ocean से कौन, uh, कौन से प्रोडक्ट जो है एक्सपोर्ट होते हैं या इंपोर्ट होते हैं बेसिकली, तो यह भी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ से होता है चाय, यहाँ से जूट प्रोडक्ट, मिनरल्स और ये सब चीज़ों का एक्सपोर्ट होता है। So it is completely understanding. Now अब जब हम देखते हैं सेकेंड पॉइंट कि north, south, east and west.